जैन दोस्तों मैं ही प्यूस और देखो आपका जो आर्ट है इस बार आर्ट में आपका क्या है बहुविकलपी कुष्चन आर है पहली बार तो देखो यहाँ पर जितने भी बहुविकलपी यह प्रस्त हैं मैं आपके लिए कर आज कहूं आपको इन सब ही कुष्चन को से पूरा तयार कर लो और आपको साइंस भी पेपर है तो साइंस और आर्ट को मिक्स करके आप पढ़ते चलो ऐसा मत सोचना कि नहीं हम सिर्फ आर्ट का ही पढ़ेंगे साइंस हम छोड़ देंगे नहीं आपको साइंस भी पढ़ना है आर्ट भी पढ़ना है आर्ट का पेपर आप लोग दे लो उसके बाद तो साइंस का एक ही दिन बचेगा तो एक दिन में आप तयारी कर नहीं पाओगे इसलिए अभी से ही आर्ट पे फोकस करो आर्ट पे और साइंस पे तो आओ हम देखते एक कुश्चन आपको यहां पर हम बताते भी चलेंगे ऐसा नहीं है कि सिर् सान्यम काल किस समय वाता वरण में किस रंग की अधिकता होती है क्या है रात के समय में रात से थोड़ा पहले जो होता है साम होता है साम के समय में साम के समय में क्या कर रहा है साम के समय में वाता वरण में किस रंग की अधिकता होती है कौन सा रंग साम के समय में वाता वरण में जादा दिखाए देते अब सुनो option क्या है आपके पास option चार है पहला है पीला रंग या फिर दूसरा लाल तीसरा नीला सफेद देखो जब साम हो जाती है तो आप सूरज की तरफ देखते हो कौन सा लंग अधिक रहता है कौन सा रंग अधिक रहता बताओ तो आप लोग क आप 10 सेकंड है अब कमेंट करो बताओ कौन सा रंग अधिक रहता है इसके बाद मैं बतातो हूँ जल्द से आप कमेंट कर दो आकिर कौन सा रंग रहता है पीला लाल नीला सफेद तो उम्मीद है मुझे आपने कमेंट कर भिया होगा कर दियो तो ठीक है नहीं तो चलो मैं को बताता हूं कौन सा रंग हो अगर लाल रंग तो यह दो लाल रंग है यह अधिक होगा ठीक अब इसके बाद देखते अपना दूसरा कुश्चन ऐसे ही सारे कुश्चन है बहुत जादा इसी कुश्चन है बहुत जादा हाड नहीं और ऐसे ही पेपर में पूरे आपको प्रभावकॉम क्या कहेंगे रेखी व्रिद्ध कहेंगे या फिर रेखी हाश कहेंगे या फिर रेखी सामानिता या फिर इन में से कोई नहीं देखो दोस्तों उसके बाद यहां पर अब बताओ इसमें से कौन सा अप्सर राइट हो जाएगा आपको पास चलो 10 सेकंड आकार के छोटे होने के प्रभाव को क्या कहते हैं तो आकार के छोटे होने के प्रभाव को रेखी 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 क्या कहेंगे रेखी आवर्धन कहेंगे नहीं रेखी व्रिद्ध कहेंगे चलो उसके बाद हमार नेक्ट कुछ ने वहां अस्थान जहां पर धरती और मिलते हुए पृतित होते हैं ऐसा अस्थान जहां पर धर्टी और आकास लगता है मिले रहे हूं यह धर्टी हो गई और यह अंना अप हो गया और एसा अस्थान उसका जहां इनको लगता है जैसे देखो ना पिर्थवी पर आप मालें यहां खड़े हो तो आप देखो कि बहुत दूर यहां पर कहीं ऐसे लगेगा कि जो आकास ऐसे आ रहा है तो यहां पर एकदम मिला हुगा है उसको क्या बोलते हैं छीतिस नेत्रच दैत्रिच दैत्रिच और इनमें से कोई नहीं ब यहां से आपको पता भी लग जाएगा यहां से आपको उपयोग क्या करेगा पता लग जाएगा कि कौन सा उपयोग करना चाहिए तो देखो यह क्या होगा वर्ट समयर होगा ठीक है अब इसके बाद चलो पड़ते हैं यह हमारा जो है नेत्र तल से उपर का अस्थान क्या कहलाता है सूर कहलाता है पिर चंद्रवा यह धरती यह यह पिर बताओ नेत्र तल से उपर का अस्थान क्या कहलाता हे जो नेत्र से जो हमारी आखें होती है आंउसी उपर का स्थान क्या कहलाता है रहते हैं तो प्र क कुछेंट पर देखो अमारा जो निक्स्ट कुष्टन हैं नेट तल से ऊपर का भाग किया कहलाता है और अब आपने कुष्चन देखाव ने तल के ऊपर का अस्थान अस्थान और भाग आप इसमें कंफ्यूस हो सकते क्या так тем देखो अक्रभूम या फिर मद्य भूम इन में से कोई नहीं तो बताऊ नेत्य तल से उपर का भाग का प्रिष्ट भूम् इसको आप लोग अच्छे से एकदम दिल में, एकदम दिमाख में अच्छे से बैठा लोगे, कि हाँ, अगर आ गया कि उपर का भाग, भाग आएगा, तो प्रिष्ट भूमी लिखोगे, वहाई पर तल आएगा, स्वारी, अस्थान आएगा, तो अस्थान में क्या लिखोगे प्रिष्ट भूमी कहलता है फिर इन में कहलता है बताओ तो जो नीचे का भाग होता है वह अगर भूम में कहलाता है और नेतल से उपर का भाग प्रिष्ट भूम में कहलाता है ठीक है ये इतने कुश्चन काफी जादा important है अब इसके बात के भी काफी जादा महत्पूर महत्पूर कुश्चन मैं ला चुका हूँ आपके जल रंग कैसे होते हैं बता यहाँ पर ऑप्सन पारदर्सी अबहाशी पारभाशी बताओ जल रंग कैसे होते हैं तो चलो इसका आपको बताते हैं अच्छा आप लोग बता आप लोग कमेंट बता दो क्योंकि नहीं तो आप कोगे कि भाई आप ताइम ही नहीं दिया कमेंट कप करते कमेंट कप करते बता बता क्या होगा जलरंग कैसे होते हैं जलरंग कैसे होते हैं पारभासी होते हैं तो बताओ पोस्टर कलर कैसे होते हैं पारदर्सी अपारदर्सी अभासी पारभासी तो पोस्टर कलर होता है देखो यह खोता है पोस्टर कलर और यह सब जितने वह भी मैं आपको यह questions बता रहा हूं ना इन सभी questions को आप चाहो तो एक copy में लिख सकते हो नहीं तो इसका प्रेडीप चाहिए तो टेली ग्राम पे जाओ आप लोग्ट या ने पर इसकोल टीक है टेली ग्राम पे जाओ ना मोबाइल पर सेकोल सर्च करना आपके सांने मिल जाएगा तो उतना ही बस सच कर ले ना वहां पर प्रेडियाफ आपको मिल आएगा तो देखो- पोश्टर कलर कैसे होते हैं पहला पारदर्सी दूसरा है पारदर्सी तीसरा है आवासी चौथा है पारदर्सी तो देखो तो पोश्टर कलर होता है वहाँ पारदर्सी होता है ठीक है तो देखते हैं आगे लेकिन एक मिट जल रंग पारदर्सी होता है पोश्टर कलर नहीं हो ना क्योंगि इतनी महरत से आपके लिए वीडियो बनाई जाती है तो आप लोग का फर्च बनता है कि लाइक कर दो और क्या कर दो सब्सक्राइब करदो और वीडियो को सेर कर दो अपने फ्रेंड के लिए पैस आपके जितने दोस्त उनके पास बता तो सेर करके कि हाँ यहां पर आपके आर्ट भी तयार करवाई जा रही है साइंस संच की सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो देखो जो question है let's Jamara सामान इस्थित में आकास का रंग उपर की ओरर रहता है सामान इस्थित में जब एकड़ नॉन्मल रहता है तो आकास का रंग उपर की ओर कैसा रहता है और देखो चार option है और जब आपका का इसले और का多star उपर की और आकास का रंग कैसा रहता है देखो नीला रहता है ब्लू तो रहता है यह पता है अब देखो ब्लू में क्या है गहरा नीला रहता है फिर हलका नीला तो यहां पर आप लोग बताओ तो देखो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा कि सामान इस्थित में आकास का रंग उपर की और रहता है ये कैसे रहता है गहरा नीला कैसा रहता है दोस्तों जखो गहरा नीला रहता है मतब काफी जाधा डार्क रहता है डार्क नीला रहता है तो एक चीज़ आपको बताओं यहाँ पर मैं आपके लिए इतने ही कुष Congo लाया था objective art की अभी अगर इंट्रेस्ट है तो आप प्लीज कमेंट करो कि भाईया हमें और आयटे के अबजेक्टिव कुछ जब बहुविकल पेप्रस ते चाहिए तो मैं ला दूँगा ठीक दोस्तों बाकि आज ची वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छी लगे है तो वीडियो को आप लोग लाइक करना चैनल पर नए आया होता चैनल को प्लीज आप लोग सब्सक्राइब कर देना इसी करकार की वीडियो आपको इस चैनल पर मिलती रहती है मैं जैहिंद बंदे मात्रा मिलता हम आपसे और किसी निष्ट एंड इंटरिस्टिल वीडियो में